आज बनाएँगे poha medu vada. Welcome to Srirekha kitchen. नमस्ते ऑल। आज मैं बनाऊँगी poha medu vada, जो कि medu vada जैसा ही टेस्ट आता है। हम जो नॉर्मल medu vada बनाते हैं वैसे टेस्ट आता है। पहले मैंने poha को थोड़ा सा वाटर में भीगा दिया है, फिर उसको निचोड़ के निकाल दूँगी। मैंने करीब आसपास एक कटोरी poha लिया है मैंने, उसको वाटर में मैंने थोड़ा सा भिगा दिया है। फिर निचोड़ लूँगी, निचोड़ के एक बॉल में ट्रांसफ़र कर लूँगी। ट्रांसफ़र करने के बाद मैं थोड़ा सा डालूँगी चावल का आटा, थोड़ा मीन्स वन थर्ड मैंने डाला है उसमें चावल का आटा बस बाइंडिंग के लिए। और एक हाफ कटोरी में डालूँगी उसमें रावा, जो है बॉम्बे रावा, सूजी सेमोलिना बोलते हैं। फिर बेसन मैंने डाला एक कप के आसपास, नमक डाला, जीरा एक चम्मच डाला मैंने, जिंजर को कूट के डाला है और मैंने chilli flakes डाला है और जो है coriander leaves वो डाला है, एक कट्टा मैंने डाला है। दो बड़े साइज़ के onion को मैंने क्यूब्स में काट के उसको डाला है, ग्रीन chilli डाला है। उसको अच्छे से बाइंडिंग कर लूँगी मैं, अच्छे से मिक्स करूँगी। वाटर की ज़रूरत है तो थोड़ा थोड़ा वाटर डाल के उसको मिक्स करूँगी। एकदम से पूरा वाटर मत डालिए, नहीं तो वो बहुत ज़्यादा गीला गीला हो जाएगा और बड़ा के शेप में नहीं आएगा। आपको थोड़ा बेसन कम पड़े तो मैं थोड़ा सा बेसन भी मैंने डाल दिया। फिर ऐसे थोड़ा थोड़ा वाटर डाल के मैं उसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी। ये खाने में बहुत टेस्टी रहता है, आप ज़रूर ट्राई करना। इसको बिना चटनी के भी खा सकते हैं, मैंने फिर भी इसमें एक कोकोनट चटनी बनाया है, इसमें टेस्टी रहता है। और इसको एकदम से पूरा वाटर मत डालिए, नहीं तो पूरा गीला गीला हो जाएगा और बड़ा के शेप में नहीं आएगा। तो उसको थोड़ा थोड़ा करके जितना बाइंडिंग हो सके, जितना हम बड़ा के साइज़ बना सकते हैं उतना ही वाटर डालना है। और बीच में ऐसे vada के जैसा मैंने होल कर दिया है, जैसे medu vada हम नॉर्मल medu vada बनाते हैं दाल का वैसे। और एक एक डाल देंगे उसको ऑयल में हम। ऑयल जो है मीडियम हॉट रहना है और एकदम से हम लोग उसको पलटेंगे नहीं, पहले थोड़ी देर के लिए छोड़ देंगे, थोड़ा सा लाल हो जाने के बाद फिर पलटेंगे। फिर मीडियम हॉट में अलट पलट के उसको फ्राई कर लेंगे अच्छे से। ये बहुत क्रिस्पी और करारा रहता है, आप breakfast में ले सकते हैं उसको, snacks के जैसा भी खा सकते हैं। ये बहुत टेस्टी रहता है, medu vada जैसा ही टेस्ट आता है। फिर अलट अलट देंगे उसको, पलट के एक एक करके फ्राई कर लेंगे। एकदम से गैस को ज़्यादा ऑन मत कीजिए, एकदम से फुल स्पीड से करेंगे तो बाहर से क्रिस्पी रहेगा और अंदर से वैसे कच्चा रह जाएगा। वो सब बॉम्बे रावा ये सब बेसन सब अच्छे से पकना है ना, तो उसको मीडियम हॉट में ही रखना है। फिर एक एक करके मैं सब कुछ निकाल दूंगी और सर्विंग प्लेट में मैं उसको सर्व कर दूंगी चटनी के साथ। इसमें मैंने कोकोनट चटनी बनाया है, आप कोकोनट चटनी में चटनी के साथ खाइए, नहीं तो मूंगफली की चटनी के साथ खाइए। उसको आप टमाटर सॉस के साथ भी खा सकते हैं, ये बहुत टेस्टी रहता है। आप breakfast के जैसा लीजिए उसको, नहीं तो evening snacks के जैसा लीजिए, आप कैसे भी लीजिए, ये बहुत टेस्टी रहता है।
और खाने में बहुत लाजवाब रहता है। आपको वीडियो अच्छा लगे तो Like, Share, subscribe ज़रूर करना और बोलना कैसा लगा ये रेसिपी आपको। Thank you.